नमस्कार, मैं राणा यशवंत आपका स्वागत करता हूं। प्रियंका गांधी, कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी इलाहाबाद से बनारस की यात्रा पर हैं और यह अपनी तरह की इकलौती या पहली यात्रा आप भारत की राजनीति में मानेंगे। यह यात्रा नदी के रास्ते है, नाव के ज़रिए है, बोट के ज़रिए, स्टीमर के ज़रिए है और यह चुनाव प्रचार है। आप यह मान लीजिए कि प्रियंका गांधी ने पूर्वी uttar pradesh में 2019 के चुनाव का जिम्मा जो दिया गया है उसको अपने हाथों में ले लिया है और उस पर काम करना शुरू कर दिया है। यह जो पूरी यात्रा है उस यात्रा को समझना बहुत ज़रूरी है। वो प्रयाग से निकली 18 तारीख को, वहाँ उन्होंने गंगा की पूजा की, हनुमान की जो मूर्ति है, जो बड़े हनुमान का मंदिर है, वहाँ जा कर के उन्होंने अभिषेक किया, फिर गंगा के रास्ते वो निकली। यह जो पूरा रास्ता होता है इलाहाबाद, भदोही, मिर्ज़ापुर, बनारस, यह 3 दिनों की उनकी यात्रा है। आज वो विंध्याचल देवी के दरबार गई थीं और वहाँ जा कर के उन्होंने पूजा की। एक मज़ार पर भी जा कर के उन्होंने चादर चढ़ाई, फूल चढ़ाए। कुल मिलाकर के यह जो पूरा प्रचार अभियान है वह BJP के रास्ते पर चलने वाला अभियान है। आप भारत की राजनीति को समझिए और ख़ास करके 2014 के बाद की राजनीति को। BJP ने और मोदी सरकार ने जब भी चुनाव हुए, वो विधानसभा के चुनाव हों या फिर लोकसभा के उपचुनाव रहे हों, इन तमाम चुनाव में ज़्यादातर जो जोर रहा वो मठों पर, मंदिरों पर, घाटों पर, नदियों पर। और प्रियंका गांधी ने कुल मिलाकर के नदी, घाट, मठ, मंदिर, इन्हीं के ज़रिए अपना प्रचार शुरू किया है। पूर्वी uttar pradesh का जो मानस है, उस मानस के मुताबिक उन्होंने अपनी राजनीति को रंग दिया है कि अगर आपको यही ठीक लगता है तो हम यही करेंगे, और ऐसा करते हुए वो BJP का जो रास्ता है उस रास्ते पर वो आ गई है। यानी BJP को BJP के हथियार से ही काटने की तैयारी प्रियंका गांधी की है। चर्चा किस बात की है कि प्रियंका गांधी ने हनुमान जी की पूजा की, प्रियंका गांधी ने विंध्याचल मंदिर में जाकर के विंध्यवासिनी की पूजा की, प्रियंका गांधी मज़ार भी गई थी, प्रियंका गांधी दिख कैसी रही हैं, क्या उन्होंने पहन रखा है, गंगा की अर्चन पूजा कब की उन्होंने, गंगा की आरती कब की, जल कब चढ़ाए, वगैरह वगैरह, जो तस्वीरें आप देख रहे हैं और इन्हीं सबको मीडिया में भी बार-बार दिखाने की कोशिश हो रही है। इसमें हुआ क्या, मुद्दे गायब हैं। चुनाव में जो आम आदमी का मुद्दा होता है वह मुद्दा गायब है और यह BJP के लिए भी बहुत अच्छी बात है। कांग्रेस अगर यह नहीं समझ पा रही है तो BJP को इस बात पर कहीं ना कहीं राहत महसूस हो रही होगी कि जितने भी मुद्दे होते हैं चुनाव के, जनता के सरोकार के, जनता की बेहतरी के, पिछली बार किए गए वायदों के पूरा होने के, उन सब का कोई अस्तित्व नहीं है, कोई वजूद नहीं है। बेहतर है, अच्छा है कि कांग्रेस इसी रास्ते पर है, वो भी मठ में है, वो भी मंदिर में है, वो भी पूजा कर रही है और कहीं ना कहीं कांग्रेस BJP के ट्रैप में है। जब BJP का उभार आया, खास करके 1989, 1989 के बाद राम मंदिर आंदोलन के आगे जो राजनीति चली, उस राजनीति में मंदिर, मस्जिद, मठ, गिरजाघर, यह सब जो है इनका वजूद बढ़ने लगा, इनका वजन बढ़ने लगा और राजनीति में ऐसे लोगों का दखल भी बढ़ गया। संत हैं तो पूजिए, महात्मा हैं तो पूजिए, प्रवचन करते हैं तो उनको बुलाइए, क्योंकि इनके पास लोग होते हैं, इनके पास जनाधार होता है और यही जनाधार जो है आपको वोट दिलवाता है। यानी कि जो धर्म था वो राजनीति में आ गया, राजनीति का धर्म खत्म हो गया, धर्म की राजनीति शुरू हो गई। इस धर्म की राजनीति से हुआ क्या कि आपका जो सरोकार है, आपका जो मुद्दा है, जिस मुद्दे पर सरकार बनती है, जिस उम्मीद पर आप सरकार बनाते हैं, जिसके लिए सरकार होती है, वो सब गायब है। अच्छा क्या है, आइए अब फूल चढ़ाइए, पूजा कीजिए, पंडित जी को बुलाइए, मज़ार पे चलिए। यह काम BJP करती है और BJP के लिए यह एक बेहतर रास्ता था, क्योंकि वो हार्डकोर हिंदुत्व की बात करती है। उसको लगता है कि भारत को हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, हिंदुओं का वर्चस्व होना चाहिए, हिंदुओं की एकजुटता होनी चाहिए, हिंदुओं की जनसंख्या कम होती जा रही है, उनको सजग होना चाहिए। तो ये हिंदुओं को लामबंद करके, उनको डरा धमका करके या उनके बारे में कुछ सोच करके कि हम आपके बारे में लगातार सोचते रहते हैं, हम ये आपका झंडा लेके चलते हैं, हम आपके मंदिर में जाते हैं, हम त्रिपुंड लगाते हैं, हम पुरोहितों की बात करते हैं, धर्माचार्यों की बात करते हैं, हम मंदिरों की बात करते हैं, हम आपकी बात करते हैं। अब आप ये बताइए कि इनमें से कौन सी बात आपकी रही? मंदिर, मठ, नदी, मस्जिद, गिरजाघर, चर्च, ये आपके मुद्दे हैं, ये आपके मसाइल हैं, ये आपके सवाल हैं, इनसे आपकी रोजी रोटी चलती है, इनसे आपका जीवन चलेगा, इनसे आपके बच्चे का करियर बनेगा। लेकिन यही हैं। और भारत की राजनीति का दुर्भाग्य ये है कि जो आज सत्ता की राजनीति है वह तो चल ही रही है उस रास्ते पर, क्योंकि उसके पास विकल्प नहीं है। उसको ये आसान लग, रास्ता लगता है और इस रास्ते से उसने सत्ता हथियाई और सत्ता को आगे बढ़ाए रखने के लिए उसको यही रास्ता अब मुनासिब लग रहा है।
लेकिन जो बाकी पार्टियां हैं उन पार्टियों के सामने क्या यही एक विकल्प बचा है? शायद नहीं है। और मैं गुजरात चुनाव की याद दिलाना चाहूंगा। राहुल गांधी ने गुजरात में रोज नरेंद्र मोदी को ये याद दिलाते थे कि आपकी सरकार ने क्या किया है गुजरात में, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ये पढ़ाई का मामला है, ये सड़कों का मामला है, ये रोजगार का मामला है, ये यहाँ के कारोबार का मामला है। और इन सवालों ने कहीं ना कहीं BJP के लिए परेशानी पैदा कर दी थी। उसमें सबसे बड़ा संकट कांग्रेस ने खुद ही अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारी और सोमनाथ के मंदिर में राहुल गांधी के जाने और फिर गैर हिंदू के रजिस्टर में राहुल गांधी का नाम हो जाने को लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस कांग्रेस तरफ तक करना और ये कहना कि वो हिंदू हैं, वो जनेऊधारी हिंदू हैं, यह साबित करने पर कांग्रेस का आ जाना BJP के ट्रैप में आ जाने जैसा ही था। और कांग्रेस बार-बार BJP के ट्रैप में आती है। आपको जनेऊधारी हिंदू साबित करने में ज़्यादा दिलचस्पी है, आपको मंदिर मंदिर जाने में ज़्यादा दिलचस्पी है, आपको यह साबित करने में कि वो जितने हिंदू हैं उतने ही हिंदू हम भी हैं, वो जितना आपका भला चाहते हैं उससे कम भला हम आपका नहीं चाहते हैं, इसी में आप अपनी पूरी ऊर्जा खपा देते हैं। और यह जो ऊर्जा आपकी है वह उन सवालों की तरफ नहीं जाती है जिन सवालों पर आपको सरकार को घेरना चाहिए, लोगों को लामबंद करना चाहिए, लोगों के मसाइल, लोगों की उम्मीदों के पूरा ना होने की बात, यह सब आपके साथ खड़ा हो सकती है। विपक्ष की राजनीति सत्ता पक्ष की राजनीति की तरह नहीं हो सकती है। नरेंद्र मोदी चौकीदार कहा उन्होंने और राहुल गांधी ने चौकीदार चोर है का एक नैरेटिव इस देश में पैदा किया। इसका असर यह हुआ कि BJP और प्रधानमंत्री ने खुद ही पूरी ताकत के साथ इसके खिलाफ एक आंदोलन छेड़ा, एक मूवमेंट छेड़ा, एक तरह से अभियान है ये। BJP को यह लगने लगा था कि हो सकता है कि चौकीदार के मामले को लेकर के राहुल गांधी लोगों के बीच में जाकर के कुछ ऐसा भरोसा पैदा कर दें कि उससे BJP को नुकसान हो, तो अचानक BJP पूरी तैयारी और ताकत के साथ आ गई कि चौकीदार तो सिर्फ प्रधानमंत्री नहीं है, चौकीदार देश की सारी जनता है, मैं भी चौकीदार। लेकिन यह चौकीदार जो शब्द है, जिसको आप नैरेटिव कह सकते हैं, भारत की राजनीति में इस बार के चुनाव में जो सबसे ज्यादा चलेगा, इसके आसपास आप बहुत सारे सवाल खड़ा कर सकते हैं, इसके आसपास आप मौजूदा सरकार को घेर सकते हैं और यह लोगों की जो लामबंदी होगी वो वोट में तब्दील हो जाएगी। लेकिन मंदिर मंदिर जाने और नदी के रास्ते प्रचार करने से जो लोग आते हैं आपको देखने के लिए, अगर वो वोट में तब्दील होते हुए आपको महसूस हो रहे हैं, आपको इस बात का अनुमान होता जा रहा है, तो यह गलत है, ऐसा होता नहीं है।
इसलिए चुनाव में जो राजनीति होनी चाहिए उस राजनीति से कांग्रेस और विपक्ष के तमाम दल भटके हुए हैं। मोदी सरकार को और BJP को घेरने के जो मुनासिब मजबूत रास्ते हैं उन रास्तों पर चलना बहुत ज़रूरी है। जब कभी भी आप मोदी, BJP और संघ के रास्ते पर आते हैं तो आप उनका काम आसान कर देते हैं और यह काम जब आसान हो जाता है तो उनकी जीत की संभावना बढ़ जाती है। इसको कांग्रेस और कांग्रेस के रणनीतिकारों के साथ-साथ विपक्ष के तमाम दलों को और उन तमाम नेताओं को जो कहते हैं कि हम लामबंद होकर के मिलजुल करके मोदी सरकार और मोदी को हटाना चाहते हैं और एक दूसरे के ख़िलाफ़ वो आज भी खड़े हैं, आपस में सीटों को लेकर के मारामारी उनके बीच आज भी चल रही है, एक दूसरे को नेता मानने की तैयारी में वो नहीं दिखते हैं, एक दूसरे को आगे करके एक गठबंधन तैयार करने की मानसिकता उनके भीतर नहीं दिख रही है। यह सब कुछ जो है द BJP और मोदी के लिए सुकून देने वाली बात है। और चलते चलते फिर वही बात जो मैं आपसे रोज़ कहता हूं कि इस चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ज़रूर लें। नमस्कार।